Hello friends, welcome to my YouTube channel AR Resolution. आज की वीडियो में हम हीमोग्लोबिन टेस्ट के बारे में जानेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। तो हीमोग्लोबिन के बारे में हम जानेंगे, हीमोग्लोबिन टेस्ट क्या होता है, हीमोग्लोबिन टेस्ट क्यों करवाया जाता है और हीमोग्लोबिन टेस्ट की नॉर्मल रेंज क्या होती है, हीमोग्लोबिन टेस्ट कितने का होता है या फिर हीमोग्लोबिन कम या ज़्यादा होने के क्या कारण होते हैं या क्या-क्या लक्षण देखने को मिलते हैं, ये सभी हम इस वीडियो में डिटेल से जानेंगे। हीमोग्लोबिन क्या होता है? तो हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन होता है जो कि रेड ब्लड सेल्स में पाया जाता है। इसका मुख्य कार्य शरीर के विभिन्न हिस्सों में ऑक्सीजन को प्रोवाइड करना है, ऑक्सीजन का प्रवाह करना है, ट्रांसफ़र करना है। जब हम सांस लेते हैं तो फेफड़ों में ऑक्सीजन ब्लड में मिलता है और हीमोग्लोबिन इसे पकड़कर अन्य शरीर के भागों तक पहुंचाता है। हीमोग्लोबिन जो है वो टू दो चीज़ों को मिलकर बना है, हीम और ग्लोबिन को। हीमोग्लोबिन टेस्ट क्या होता है? तो हीमोग्लोबिन टेस्ट से हमें हमारे शरीर में जो है रेड ब्लड्स में, रक्त में जो है हीमोग्लोबिन की कितनी मात्रा है यह जानने का पता चलता है। और व्यक्ति में anemia या रक्त की कमी या अन्य स्वास्थ्य समस्या तो नहीं है, यह जानने का में हमारी मदद करता है हीमोग्लोबिन टेस्ट। हीमोग्लोबिन टेस्ट क्यों कराया जाता है? तो हीमोग्लोबिन टेस्ट anemia या फिर पॉलीसिथेमिया को डिटेक्ट करने के लिए कराया जाता है, या फिर अगर किसी पेशेंट को anemia के सिम्टम्स है जैसे कि weakness, dizziness, pale skin, cold hands and feet, lack of energy या फिर सांस लेने में दिक्कत है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति का anemia या फिर पॉलीसिथेमिया का treatment चल रहा है तो उसको मॉनिटरिंग करने के लिए, या फिर अगर कोई ब्लड डोनेट कर रहा है तो उस वक्त पर भी इसका हीमोग्लोबिन टेस्ट कराया जाता है। अगर किसी पेशेंट की फैमिली हिस्ट्री है थैलेसीमिया की या फिर कोई भी ब्लड डिसऑर्डर की, तो उस कंडीशन में जो है आपका हीमोग्लोबिन टेस्ट कराया जाता है। या फिर अगर मान लीजिए किसी को इंजरी हुई है और ब्लड जो है वो काफ़ी ज़्यादा लॉस हो रहा है, या फिर सर्जरी हुई है उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा ब्लड लॉस हो रहा है तो सर्जरी के बाद, तो उस कंडीशन में जो है हीमोग्लोबिन टेस्ट कराया जाता है। हीमोग्लोबिन टेस्ट की नॉर्मल रेंज की बात करें तो यह बच्चों में, बड़ों में, बूढ़ों में, सब में अलग-अलग होती है। तो नवजात शिशु में इसकी नॉर्मल वैल्यू ज़ीरो से एक महीने के बीच में जो बच्चे होते हैं उनकी चौदह से चौदह से चौबीस ग्राम डेसिमल पर लीटर होती है। शिशु में जो कि एक से बारह महीने के बच्चे होते हैं उनमें दस से चौदह ग्राम डेसिमल लीटर देखने को मिलती है।
एक से पाँच साल के बच्चों में ग्यारह से तेरह ग्राम पर डेसिमल देखने को मिलती है। छः से बारह साल के बच्चों में ग्यारह से पंद्रह पर डेसिमल देखने को मिलती है और यंग एज में तेरह से अठारह साल की एज में लड़कों में तेरह से सत्रह ग्राम पर डेसिमल लीटर देखने को मिलती है और लड़कियों में बारह से सोलह पर डेसिमल लीटर देखने को मिलती है। अब बात करें वयस्क की, यानी कि जो अठारह साल से ऊपर होते हैं तो उनमें मेल्स में थर्टीन पॉइंट फाइव से seventeen point five gram पर डेसिमल लीटर देखने को मिलती है और फीमेल्स में ट्वेल्व पॉइंट ज़ीरो से fifteen point five gram पर डेसिमल लीटर देखने को मिलती है। अब हम बात करते हैं हीमोग्लोबिन कितने का होता है। तो नॉर्मली हीमोग्लोबिन जो है आपका अस्सी से सौ रुपये का हो जाता है और अगर आप सीबीसी टेस्ट कराते हैं तो सीबीसी टेस्ट में आपको हीमोग्लोबिन दिया ही जाता है। इसके लिए आपको सीबीसी टेस्ट के अलावा कोई भी एडिशनल चार्जेस पे नहीं करने होते हैं। इसके लिए जो सैंपल लिया जाता है वो आपके वीनस से लिया जाता है, मतलब जो नस होती है वीनस जो होती है उससे ब्लड सैंपल कलेक्ट किया जाता है। इसकी रिपोर्ट आपको सेम डे मिल जाती है और इस टेस्ट के लिए कोई भी फास्टिंग रिक्वायर्ड नहीं होती है। अब बात करें कि हमारा जो लो है या हाई है वो किन कारणों से होता है, तो लो हीमोग्लोबिन जो है वो लो आरबीसी या पीसीवी की वजह से होता है। तो सॉरी, लो हीमोग्लोबिन के साथ साथ आपका आरबीसी और पीसीवी भी लो है तो वो इंडिकेट करता है anemia को। और अगर हाई एचबी है और हाई आरबीसी और पीसीवी है तो वो इंडिकेट करता है पॉलीथीमिया को। अब बात करते हैं लो हीमोग्लोबिन कब किन किन कंडीशंस में होता है। तो different type of anaemia, iron float और विटामिन बी की डेफिशिएंसी की वजह से, बोन मैरो प्रॉब्लम है या फिर किसी भी इंजरी या सर्जरी की वजह के टाइम पे एक्सेस ब्लड लॉस हुआ है उसकी वजह से, ल्यूकेमिया की वजह से, थैलेसीमिया की वजह से या लीवर डिजीज़ की वजह से जो है आपका हीमोग्लोबिन लो देखने को मिल सकता है। अब बात करें हाई हीमोग्लोबिन कब देखने को मिलता है, तो पॉलीसीमिया की कंडीशन में, lungs disease, congenital heart disease, kidney failure, इन सभी कंडीशंस में जो है आपका हीमोग्लोबिन जो है वो हाई देखने को मिलता है।